ओम नमः शिवाय। सदियों से हमारी धरती पर मानव रूप में अनेक असाधारण महाशक्तियों ने जन्म लिया। उन्हीं में से हैं डुगरी वाले गुरुजी, जिन्हें हमने ना सिर्फ ईश्वरीय रूप में पूजा बल्कि उनके बताए रास्तों पर चले और इन ईश्वरीय शक्ति ने हमारा मार्गदर्शन और उद्धार किया। इस कलयुग में सन 1942 यानी सन 1952 7 जुलाई सोमवार के दिन गुरुजी का जन्म हुआ और उनका जन्म हुआ तो बहुत तेज़ रोशनी भी हुई। उनका नाम निर्मल सिंह रखा गया। गुरुजी पंजाब क्षेत्र के मलेरकोटला जिले के डुगरी नामक गांव में हुए। उनकी माता सुखजीत कौर और पिता मस्तराम जी के ये पुत्र को साक्षात महाशिव का अलौकिक, वंदनीय, महाकल्याणकारी रूप भी कहा जाता है, जो नकारात्मकता को आम आदमी के जीवन से मिटाकर उन्हें नवजीवन प्रदान करते हैं। नकारात्मकता जो किसी भी रूप में इंसान के जीवन का ह्रास करती है, शारीरिक, आर्थिक, मानसिक या आत्मिक, हर तरह के विकारों को नष्ट करने की शक्ति इस कलयुग में अगर किसी के पास अनंत है, अपार है, तो वो यही निर्मल गुरुजी हैं, जिनको गुरुजी छतरपुर वाले या बड़े मंदिर वाले या डुगरी वाले गुरुजी के नाम से भी जाना जाता है। अनेक समय पर उनके चरणों से रोशनी निकलते देखी है उनके परिवार के लोगों ने। बचपन से ही उनकी अद्वितीय शक्ति उनके परिवार के सदस्यों ने, आस पड़ोस ने, दोस्तों ने, उनके अध्यापकों ने, सबने महसूस की और गुरुजी की दिव्यता इतनी प्रकाशित हो गई कि उनके माता-पिता ने भी उनके चरण छू के उन्हें गुरुजी कहना शुरू कर दिया। इस तरह से वो जगत के गुरुजी हो गए। उनके चमत्कारों की सूची तो अनंत है, पर मुख्यतः उन्होंने सिर्फ जन कल्याण ही किया, गुप्त और उजागर दोनों ही रूप से। गुरुजी बस ऐसे ही गुलाब का फूल प्रकट करके अचानक से अपनी माँ या बहन कृष्णा को उपहार स्वरूप दे देते। एक बार परीक्षा भवन में वो अन्य सहपाठियों के साथ परीक्षा दे रहे थे। उनके दोस्त के पेन की इंक खत्म हो गई। उन्होंने गुरुजी से मांगा तो गुरुजी ने बस उसे छू दिया तो उसमें इंक भर गई। ऐसे अनेकों अनेक चमत्कार हैं जो गुरुजी ने अपने जीवन काल में किए हैं। हालांकि उन्होंने डबल एमए किया और अत्यंत सुंदर स्वरूप और पढ़े लिखे होने के बाद भी ना नौकरी की ना शादी। उन्हें तो हर समय संगत का भला ही करना होता था, वही उनके जीवन का इकलौता उद्देश्य बन गया। वो साक्षात महादेव बनकर इस दुनिया में आए। उनके अंदर ओम और एक ओंकार दोनों का ही समावेश है।
क्योंकि उनके शरीर के दसों द्वार खुले देखे हैं संगत ने, जिनमें से सिर्फ खुशबुएं आती अलग अलग तरह की। अगर कोई संगत उनको छू ले तो उसके जन्मों के पाप धुल जाते, रोगों का निदान हो जाता और संगत को असीम शांति की प्राप्ति होती। उनके पास से गुरुजी की खुशबू आती जो कि दिव्य गुलाब की होती। वो खुशबू आपको कभी भी कहीं भी महसूस होती, उनके आशीर्वाद की बहुत बड़ी निशानी ऐसी भी होती जैसे किसी एक को खुशबू आए और पास खड़े व्यक्ति को ना आए। उनके मुखमंडल पर इतना तेज होता कि लगातार कोई संगत उन्हें देख नहीं सकती थी, क्योंकि अगर वो उन्हें देखे तो उन्हें अपने इष्ट शिव, साईं, नानक, जीसस, अल्लाह, माता रानी, जिनको भी वो मानते उनके दर्शन तक हो जाते। उन्होंने अपने जल प्रसाद, चाय प्रसाद और लंगर प्रसाद से अपनी संगत को कई असाध्य रोगों से निजात दिलाई। उनके पास जो भी व्यक्ति गया उसे सिर्फ दिया, कभी किसी से कुछ लिया नहीं। अगर कोई जिद में गुरुजी को कुछ दे देता तो उसे छूकर प्रसाद स्वरूप संगत में ही विस्तृत कर देते थे। गुरुजी गुरुजी ने सिवाय शिव पुराण पढ़ने या सुनने के अलावा अपनी संगत को किसी भी रिचुअल, नियम, कानून, पूजा पाठ के बंधन में नहीं बांधा। गुरुजी कहते शिव पुराण ही इस कलयुग में मोक्ष दिलाने का एकमात्र माध्यम है। बाकी उनका नाम लेना और उनके कहे कुछ वचनों पर चलने से ही वो अपनी संगत का सर्वदा कल्याण करते। गुरुजी कहते कि मेरे से बिल्कुल सीधी तार जोड़कर रखो, कोई मीडिएटर नहीं, कोई बुद्धि या बल मत लगाओ, मुझ तक आना है तो मेरे साथ सीधी बात करो, मन से मन को मिलाओ, मैं सब सुनता हूँ, जो तुम्हारे लिए सर्वोत्तम है वही मैं तुम्हें देता हूँ। गुरुजी का कोई उत्तरदायी नहीं, वो कल, आज और हमेशा सिर्फ यूं ही हर जगह व्याप्त हैं और गुरुजी आपका कल्याण करने ही आए हैं। उनकी फ़ोटो जिन्हें हम गुरुजी के दिव्य स्वरूप से संबोधित करते हैं, वो भी उनकी ब्लेसिंग से भरी होती हैं, जिन्हें खरीदना नहीं होता। अगर आप मन से चाहोगे तो वो आप तक पहुंचेंगी ही। और उनके स्वरूप से अमृत, शहद, दूध, घी की बारिश भी होती है, जो उनकी ब्लेसिंग्स की ही निशानी है। तितली का दिखना, मोर की आवाज़ आना, ओम के दर्शन होने, किसी भी चीज़ में खुशबू का आ जाना, आसपास उनके, सब उनके ब्लेस करने के तरीके हैं। आपको उनकी कोई सेवा करने का सौभाग्य मिल जाए, वो भी आपके कर्मों को काटते हैं। एक माध्यम है सेवा गुरुजी तक पहुंचने का। गुरुजी कहते हैं गुप्त दान, गुप्त पाठ, गुप्त सेवा करो, वही जीवन में सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है। उनके मुख्य शब्द ब्लेसिंग्स ऑलवेज, और कल्याण कीता जा ऐश कर में हर व्यक्ति का कल्याण निहित होता। उनके स्वरूपों में इतनी पावर है कि अगर उनको जल में डुबोकर इसका जल पिया जाए तो आपकी आई हुई तकलीफ से तुरंत आपको राहत मिलेगी। डुगरी वाले गुरुजी या कयाक अपने हाथों में सचखंड का प्रसाद भी ले आते थे। कभी फूल झड़ते, कभी लड्डू, कभी मिठाई, कभी टॉफ़ी, कभी साड़ी, और जो भी चाहें वो अपनी संगत को प्रसाद के रूप में विस्तृत करना वो उनके हाथों में अचानक से आ जाता था। और आज भी ये होता है किसी संगत के घर में सत्संग के दौरान या यूं ही, जो कि गुरुजी की उपस्थिति का आभास दिलाता है। गुरुजी अपने आसपास आई संगत को खिलाकर ही खाते और उनके सारे कष्ट अपने शरीर पर ले लेते। उनको एक ही समय पर दो या उससे ज़्यादा जगह पाया गया है। कहीं वो संगत के बीच बैठे उनका कल्याण कर रहे होते तो कहीं किसी संगत की अचानक पहुंचकर जान बचा रहे होते, या कहीं अपनी दिव्यता का प्रकाश फैलाने कहीं देखे और अनुभव किए जाते, और ये सब बिल्कुल एक ही समय पर होता, जिसके प्रत्यक्ष प्रमाण है संगत के पास। उन्होंने अपने एक एक अनुयायी अपनी दिव्यता से बनाया, निष्काम भाव से समाज की सेवा की, पथ प्रदर्शन किया समाज का, उनके साथ बैठकर सत्संग किए, शब्द सुनाए उन्हें। सत्संग जिसको वो एक तरह की दवाई कहते और प्रार्थना करने का एक माध्यम। वह कहते जितना सत्संग करोगे और सुनोगे आपके उतने कष्ट कटेंगे, कर्म कटेंगे और आपकी उतनी ही जल्दी हीलिंग होगी और आपके साथ जुड़े उन सब लोगों की भी हीलिंग होगी जो आपके साथ सत्संग कर रहे हैं, और आपके आसपास की सारी जगह से नकारात्मकता भी चली जाएगी। उनका बीज मंत्र ओम नमः शिवाय, शिवजी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय, गुरुजी सदा सहाय को महामंत्र बताया गया है। इस मंत्र को सम्मिलित रूप से जपने से आसपास इतना तेज उत्पन्न हो जाता है कि वो मौत तक को पराजित करने की अद्वितीय शक्ति रखता है। सन सत्तर के दशक में डुगरी मंदिर में गुरुजी बैठते, सन अस्सी के दशक में वह जालंधर मंदिर में बैठते और दिल्ली के एडिसन मंदिर, जिनको छोटा मंदिर भी कहा जाता है, वहाँ बैठते। नब्बे के दशक में उन्होंने अपने निरीक्षण में एक अकल्पनीय मंदिर का निर्माण करवाया, जिसे बड़े मंदिर छतरपुर के नाम से विख्यात है। इस मंदिर में बारह ज्योतिर्लिंगों का तप, बल और शक्ति एक एक शिवलिंग में समाहित कराई गुरुजी ने, और उस पावन भूमि पर मात्र पैर रखने से ही उस व्यक्ति की पुश्तें तक तर जाती हैं। गुरुजी कहते एथे लाइना लगा करेंगी दर्शन वास्ते, और आज यही सच है। लाखों की तादाद में संगत आती है। गुरुजी की संगत संपूर्ण विश्व में करोड़ों की तादाद में है और हर संगत गुरुजी के प्यार में डूबी है और कृतार्थ है उनके द्वारा किए किए गए कल्याण से, जो कि एक तरह का सत्संग कहा जाता है।
चूँकि वो मानव चोले में आए, इस कारण वे कुछ सीमाओं में बंधे थे, अतः उन्होंने अपना यह चोला त्याग दिया बहुत कम उम्र में ही, सन 2007 31 मई रविवार के दिन, और महासमाधि ले ली। पर सिर्फ मानव चोला त्यागा, अपनी संगत को कभी नहीं। और ज़्यादा कल्याण करते पाया गया गुरुजी को। उनके दिव्य दर्शन होते ही रहे और होते ही रहेंगे हर उस व्यक्ति को जो उनसे प्यार करता है। गुरुजी की संगत जो दिनों दिन बढ़ती जा रही है, वो इसी बात को प्रमाणित करती है कि गुरुजी हर उस जगह हैं जहां उन्हें सच्चे दिल से, श्रद्धा से और बिना किसी स्वार्थ के पुकारा जाता है। गुरुजी ने कभी कोई प्रवचन नहीं दिया, पर जो वो अपनी संगत से यदा कदा कहते, उनकी संगत उन्हें सहेज कर स्वर्णिम वचन बनाकर आगे आने वाली संगत को बताती। गुरुजी कहते, सब खाओ, कोई परहेज नहीं, बस अच्छा जीवन जियो, खुश रहो और दूसरों को भी खुश रहने दो। कभी किसी का बुरा ना सोचो, ना करो और ना ही किसी के बारे में बुरा कहो। गुरुजी को जिस जन ने मान लिया और उनको मान रखा और उनका मान रखा, उसकी जिम्मेदारी 24 घंटे आठों पहर सातों दिन ताउम्र गुरुजी की हो जाती है। वो जो गुरुजी को मान लेता है, फिर गुरुजी उसके सर्वे सर्वा, राखा, साईं और पालनहार हो जाते हैं उससे और उससे जुड़े हर जन के। लाखों भटकते हैं पर वो एक मंजिल दिखलाता है। लाखों रो रोते बिलखते हैं, वो एक आंसू पोंछने आता है। दिल में उठती जो दुआ एक पल में ही सुन जाता है, वही नूरे जहां इस दुनिया में सदगुरु कहलाता है। जय गुरुजी, अनंतम शुक्राना गुरुजी। गुरुजी के तीन मुख्य तीर्थ स्थान हैं: बड़ा मंदिर छतरपुर भट्टी माइंस, 300 डिफेंस कॉलोनी जालंधर, डुगरी मंदिर खन्ना रोड मलेरकोटला पंजाब। गुरुजी के यहाँ मनाए जाने वाले पांच मुख्य त्योहार हैं: महाशिवरात्रि, बैसाखी गुरुजी का जन्मदिन 7 जुलाई, गुरु पूर्णिमा और 31 दिसंबर की रात यानी नए साल की शुरुआत। गुरुजी ने बहुत ही प्यारे स्वर्णिम वचन कहे हैं। उनमें से जो मुख्य पांच वचन वो कहते हैं वो है, गृहस्थ जीवन में रहकर ही ईश्वर की प्राप्ति हो सकती है। दूसरा, गुरुजी कहते हैं, इफ्स एंड बट्स में मत पड़ो, गुरुजी पर पूर्णतः विश्वास रखो।
तीसरा, गुरुजी कहते हैं मांगो नहीं मानो। चौथा, गुरुजी कहते हैं मेरे साथ सीधी तार जोड़ के रखो, मेरे साथ डायरेक्ट कनेक्शन रखो, कोई मीडिएटर नहीं। पांचवा, गुरुजी कहते हैं अब्यूज़, ब्लेम और क्रिटिसिज्म से सर्वदा दूर रहकर ईश्वर की प्राप्ति हर इंसान को बहुत जल्दी हो सकती है। जय गुरुजी, अनंतम शुक्राना गुरुजी।